Hello everyone, Buddings में आपका स्वागत है मैं एक इंजीनियर हूँ, आप एक इंजीनियर है और लगबग जो सब इस वीडियो को देख रहे होंगे, वो सब इंजीनियर ही होंगे 80% इंजीनियर होंगे और आपन को पता है कि आज इंजीनियर्स डे है तो आपन कुछ कहेंगे नहीं क्योंको सब को पता है कि हमOOOO proud to be a part of this engineering community और मुझे लगता है कि देखो, बहुत रोगण कहते हैं कि edgineering, engineers utiliz bearos garbae go home रहे हैं बहुत सारा लोगों ने engineering को बहुत बधनाम किया है ज्प पने इंजीनियर्ग नहीं होता है जब engineering आप complete करोगे तो आपके अंदर एक inbuilt potential generate हो जाएगा जो आपको किसी भी field में आपको वो potential help करेगी आप अगर example ले लो देखो आप simply example लोगे तो आपको दिखाई देगी कि जितने भी civil services examination हो रहे है या जो भी exam हो रहे है उसमें कहीं ने कहीं इंजीनियर्स जो हैं काफी आगे आ रहे हैं तो reason क्या है? reason यह नहीं है कि like वो बहुत है brilliant है reason यह है कि उसको मेहनत करने की आदत बन जाती है और मेहनत में भी उसको होना solution निकालने के आदत मिल जाती है लागे हम अपनको अगर exam pass करना है तो कैसे exam pass करना है उसी पर focus करते हैं अपने को अगर semester को 10 दिन बचाए तो उस 10 दिन में अपन कैसे तयारी करेंगे बस उसी पर focus करते हैं तो हमारे अंदर में वो tip centric वाला जो technique होता है वो generate हो जाता है चलो भाई 5 phase का question answer है एक्जाम में तो यह question पूछने वाला है तो इसको किसी भी तरीके से ऐसा करो बना लेते हैं ताकि exam में लिख देंगे अपन लिखने की आदत आ जाती हैं अपन frustration को handle करना सीख जाते हैं और इन सब के बाद जब आप जीवन में आते हो तो जीवन की problem अगर लेमन-language में बहुत ही गवार की language में अगर बोलोगे न तो इंजीनियर जो होता है जो solution निखालता है कोई भी problem दे दो अपन solution निखाल लेंगे life की फटी पर ही है अपन solution निखाल लेंगे job नहीं निकल रही है अपन solution निकाल लेंगे कुछ नहीं हुआ तो भी अच्छा कर लेंगे यह इंजीनियर होता है तो विशु वेरी हैपी to you all like you all are engineers so be proud okay so thank you guys happy journey bye bye